और अब बात करेंगे अखिलेश के मिशन प्रधानमंत्री, बंगाल से 24 की किलेबंदी, क्योंकि गंगा के आखिरी छोर पर हुई समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने न सिर्फ यूपी बल्कि दिल्ली तक का सियासी पारा चढ़ा दिया, क्योंकि अखिलेश ने भाजपा को यूपी की सभी 80 सीटों पर हराने की बात कहकर माहौल गरमा दिया है। वहीं ऐलान congress को लेकर किया कि जिससे साफ हो गया कि जो मोर्चा akhilesh yadav और mamatabanerjee बना रहे हैं उसमें congress नहीं शामिल होने वाली।
अखिलेश का मिशन प्रधानमंत्री, बंगाल से 24 की किलेबंदी।
80 की 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी को हराने का काम करेंगे।
एक्शन में दिखे अखिलेश, भाजपा के लिए congress वाला संदेश।
के रास्ते पर bjp है, congress खत्म हो गई तो bjp भी खत्म हो जाएगी।
राहुल पर अखिलेश का तंज, सज गया थर्ड फ्रंट का मंच। लोकसभा का चुनाव 2024 में है, लेकिन दिल्ली का पारा अभी से चढ़ने लगा है, क्योंकि दीदी के गढ़ में 3 दिन तक राष्ट्रीय कार्यकारिणी कर अखिलेश ने 24 का बिगुल बजा दिया है। क्योंकि दीदी के गढ़ में 3 दिन तक राष्ट्रीय कार्यकारिणी कर अखिलेश ने न सिर्फ 24 का बिगुल बजा दिया है, बल्कि यूपी की सभी 80 सीट पर भाजपा को हराने की हुंकार भर दी है।
हमारी पार्टी का नेतृत्व यहां बैठा है, उसने सबने मिलकर के यही फैसला लिया है कि uttar pradesh में समाजवादी पार्टी के साथ जो गठबंधन है, जो गठबंधन दल हैं, उनसे मिलकर के 80 की 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी को हराने का काम करेंगे।
अखिलेश के इस बयान पर सियासी गर्मी बढ़ गई है, क्योंकि एक दिन पहले Shivpal Yadav ने यूपी में 50 सीट जीतने की बात कही थी, जिस पर अब भाजपा ने सपा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
एक तो देखिए, संगठन को मजबूत करना और 2024 में uttar pradesh में कम से कम 50 सीटें जीतने की तैयारी हो चुकी है।
मैंने सुना ये समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति और उन्होंने कहा कि हम 2024 में 50 सीटें जीतेंगे। मैंने कहा गलती कर रहे होंगे, 5 हटा लो, वो जीरो जो उसके बाद बचता है उसको अपने पास रखो।
अब समाजवादी पार्टी को अगर 50 सीटें जीतनी होती तो क्या west bengal में जाके वो अपने राष्ट्रीय कार्य समिति करते हैं क्या?
80 आप लोग कह रहे हैं,
ओबीसी मोर्चा uttar pradesh के सबसे बड़े शहर कानपुर में प्रदेश कार्य समिति करके इस बात के लिए संकल्पित हो रहा है कि 80 में से 80 जीतने का टारगेट है और जीतेंगे।
ये पहला मौका होगा जब bjp की पिच पर खेलने के लिए akhilesh yadav इस बार लोकसभा की 80 सीटों पर दोबारा मैदान में उतरेंगे। लेकिन हालांकि हिंदुत्व के इस कार्ड के साथ कितनी सफलता हासिल होगी ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। फिलहाल ये भी जानते हैं कि 80 सीटों पर लोकसभा की uttar pradesh की जीत हासिल करना आसान नहीं होगा, लेकिन सीधा निशाना bjp पर और प्रधानमंत्री narendra modi पर ये कहते हुए कि भले ही राज्य में एक और bjp की सरकार हो और दूसरी ओर केंद्र की सरकार में भी bjp हो, लेकिन सफलता कितनी मिलेगी bjp को, इसका फैसला समाजवादी पार्टी तय करेगी।
आपको बता दें कि kolkata में हुई राष्ट्रीय कार्यकारिणी में समाजवादी पार्टी ने 24 के लिए अपना पूरा एजेंडा साफ कर दिया है कि किन मुद्दों पर लड़ना है और किन से बचकर चलना है, क्योंकि अखिलेश ने जातीय जनगणना पर बड़ी लड़ाई का ऐलान किया है, जिसका मतलब साफ है कि सपा अपने यादव मुस्लिम वोट में न सिर्फ ओबीसी जातियों को जोड़ना चाहती है, बल्कि अपनी पकड़ अति पिछड़े वोट तक पहुंचाना चाहती है।
जाति जनगणना होनी चाहिए, उसके पक्ष में है। बिना उसके सामाजिक न्याय संभव नहीं है। और जितना भी प्राइवेटाइजेशन होगा उतना ही बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी के दिए हुए अधिकारों का हनन होगा। ये अधिकार छीने जा रहे हैं और अधिकारों की लड़ाई पूरे देश में लोग चाहते हैं।
लेकिन जहां भाजपा को चुनौती देते नजर आए, वहीं congress पर तंज कसते नजर आए।
congress बड़ी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है, उसकी भूमिका वो खुद तय कर सकते हैं। जहां तक समाजवादी पार्टी का सवाल है, पिछला विधानसभा चुनाव हम लोग लड़े हैं और अगर हम वोट ऑफ परसेंटेज देखें, जिन दलों को साथ लेकर के चले थे, अभी तक का सबसे अच्छा परसेंटेज जो वोट है, इंडिविजुअली अगर हम समाजवादी पार्टी को देखें तो हम 38% तक वोट पाए हैं। अगर हम अलायंस का देखें तो पूरे uttar pradesh में जो वोट मिला है वो 36% वोट मिला है।
गौरतलब है कि कुछ दिन पहले राहुल ने अखिलेश पर हमला बोलते हुए सपा को क्षेत्रीय पार्टी बताया था। अब अखिलेश के इस बयान को राहुल के उस बयान का जवाब माना जा रहा है। दरअसल अखिलेश ने अपनी कार्यकारिणी के पहले ही दिन MamataBanerjee के साथ मुलाकात कर न सिर्फ थर्ड फ्रंट को धार दी थी, बल्कि ये बात भी साफ कर दी थी कि सपा और टीएमसी भाजपा और congress से बराबर दूरी बनाकर चलेगी। मतलब जो गठबंधन अखिलेश बना रहे हैं उसमें congress की कोई जगह नहीं होगी, क्योंकि अखिलेश की कोशिश उन दलों को एक मंच पर लाने की है जिनकी भाजपा और congress से समान दूरी है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या अखिलेश अमेठी और रायबरेली में अपना उम्मीदवार उतारेंगे या फिर ये दोनों सीटें congress के लिए छोड़ देंगे। Bureau report, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।